प्रदानवंद्री नरेंद्र मोदी देश को खुले में शौच से मुक्त बनाना चाहते हैं जिसके लिए उन्होंने हर घर शौचाले योजना की शिवात की और शौचाले बनवाने के लिए 12,000 रुपे की धन्नाशी भी मुहिया कराई लेकिन उसके बाद भी लोग खुले में शौच करने के लिए जा रहे हैं जिसको रोकने के लिए जनपर संभल में जिला पंचायद राज अधिकारी जाहिद हुसै ने स्वच सर्वेशन ग्रामेंट की तहद शौचाले के निरिक्षन किया जिसमें उन्हें शौचाले निर्मा जो शौचाले होने के बाद भी खुले में शौच के लिए जाते हैं इसके बाद उन्हें समझाए, नोटिस भेजे, नहीं माने तो उनके उपर जुर्माना लगाए, यदि उसके बाद भी नहीं माने तो उनके विर्द मुकद्वा दर्च करा दे देखिए ग्राम पंचायत कैथल विकासखन बनिया खेडा में, यह बहुत बड़ी ग्राम पंचायत है, यहां लगबख 700 शौचाले का निर्मा कराए गया है, तो हम लोग इस वक्त सोच सर्वेक्षन ग्रामीड भी चल रहा है, गाउं की साफ सफाई, और शौचाले का मजूद रहे, उन्होंने मौके पर चलके हमने शौचाले देखते हैं, और जितने शौचाले बने के उसका सत्यापन भी किया, कुछ लोग ऐसे हैं, जो शौचाले का प्योग नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत कम है, हमने संबंदी ग्राम पंचायत सची वर प्रधान को ये निर्देश दिये हैं, कि आप लोग ऐसे लोगों को चिन्नित करें, उनको पहले संधाएं, अगर वो समस्ते हैं ठीक है, अन्य था ग्राम पंचायत को ये अधिकार है, कि यदि कोई व्यक्ति, फुले में शौच के लिए जाता है, गंदगी फैलाता है, तो ग्राम चैते करेगी कि सौ रुप्या जुर्माना लगा है, या पान सौ रुपर जुर्माना लगा है, ऐसे लोगों को नोटिस देंगे, जो शौचाले का प्रियोग नहीं कर रहे हैं, क्योना आप से शौचाले की धंदाशी वापिस ले ली जाए, उसके बावजूद भी अगर को में शौ जाना भी है, तो ऐसे लोगों को चिन्नित किया जाएगा, और अगर वो नहीं मानते हैं, तो ग्राम पंचायत अगर चाहेगी, तो ऐसे लोगों को ब्रेट उपर समसूचनल को भी दर्श कराएगा सब्सक्राइगा।